एक तरफ जहां यूपी टेट की परीक्षा कैंसिल हो जाने के बाद और पेपर लीक हो जाने के बाद उत्तर प्रदेश सरकार को विपक्षी पार्टियों ने घेर लिया, तो वहीं दूसरी ओर इसका असर सीधे सीधे केंद्र अध्यक्ष और कक्ष निरीक्षक की ड्यूटी पर भी पड़ा है। आमतौर पर किसी भी परीक्षा में ड्यूटी लगाए जाने में केंद्र अध्यक्ष को दो हजार रुपये एवं परीक्षा निरीक्षक को साढ़े सात सौ रुपये प्रति पाली दिए जाते हैं। रविवार को पेपर लीक मामले में शासन द्वारा और जिला विद्यालय निरीक्षक मथुरा द्वारा यह कदम उठाया गया है कि अगली परीक्षा बिना शुल्क के ही आयोजित की जाएगी, जिसके चलते केंद्रीय अध्यक्ष और परीक्षा निरीक्षक को मिलने वाले मानदेय पर रोक लगाई जाएगी।
यूपी टेट की परीक्षा का पेपर लीक होने के साथ ही केंद्राध्यक्ष और परीक्षा निरीक्षक को मिलने वाले भत्ते पर रोक लगा दी गई है। जिला विद्या निरीक्षक राजेंद्र सिंह की सूचना के अनुसार क्योंकि परीक्षाएं दोबारा होनी है, उत्तर प्रदेश सरकार परीक्षा का शुल्क अब की बार अभ्यर्थियों से नहीं लेगी। इसको देखते हुए उस शुल्क पर रोक लगा दी है जो कक्ष निरीक्षक को मिलता था, यानी दो हजार रुपये केंद्र अध्यक्ष को मिलते थे और साढ़े सात सौ रुपये कक्ष निरीक्षक को ड्यूटी का दिया जाता था। यदि दो पालियों में परीक्षा होती है तो दोनों पालियों में भुगतान किया जाता था। इसको देखते हुए दोनों ही पालियों के पेमेंट पर रोक लगा दी गई है। इसके संबंध में संबंधित बैंक को एक पत्र भी भेज दिया है। अपने साथी गोपाल जग्गा के साथ रवि यादव।